Hello frnd, कैसे हो आप सब लोग। फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पीएफ प्लस पेंशन प्लस ब्याज तीनों एक साथ कैसे निकालें। इसलिए फ्रेंड वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और फ्रेंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे आपको आगे भी इसी तरह की नई नई वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड पीएफ का सारा पैसा निकालने के लिए अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ तीन बातों का ध्यान रखना है। फ्रेंड पहला, आपको अपना बैलेंस चेक करना है कि टोटल आपका कितना बैलेंस है, जिसमें आपका पैसा, कंपनी का और पेंशन का, ये तीनों आपको पता होने चाहिए, ताकि जब भी आपका क्लेम सेटल हो तो आपको पता लगे कि हाँ मेरा पूरा पैसा आ गया है। फ्रेंड दूसरा, जिस बैंक अकाउंट में आप पीएफ से पैसे ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं वो आपकी केवाईसी में बैंक अप्रूव होना चाहिए, जब भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड तीसरा, सबसे ज़रूरी पीएफ में आपकी डेट ऑफ लिविंग अपडेट होनी चाहिए। उसके लिए आप यहाँ व्यू पर क्लिक करके उसके बाद सर्विस हिस्ट्री पर क्लिक करके यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डेट ऑफ लिविंग दिख जाएगी, क्योंकि बिना इसके फॉर्म 19 और फॉर्म 10 सी ओपन ही नहीं होंगे। फ्रेंड अगर आपकी तीनों चीज़ एकदम ओके हैं फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड सबसे पहले गूगल पर हम मेंबर होम टाइप करके इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर यूएन नंबर और पासवर्ड टाइप करके लॉगिन कर लेंगे। फिर हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ ओटीपी टाइप करके नीचे कैप्चा कोड टाइप करके सबमिट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ लेटर पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ ऑनलाइन सर्विसेज के नीचे क्लेम फॉर्म पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर टाइप करके वेरीफाई कर देंगे जो हमारा केवाईसी में अपडेट है। फिर यहाँ येस कर देंगे। उसके बाद यहाँ नीचे प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ नीचे I want to apply for के आगे एरो पर क्लिक कर देंगे और यहाँ फॉर्म 19 को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फॉर्म हमारे सामने आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले हमें 15-g form upload करना होता है, जो कि पीडीएफ फाइल में होना चाहिए और उसका साइज 1 एमबी से कम होना चाहिए। फ्रेंड 15-g form कैसे भरे उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फ्रेंड यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखनी है, अगर आपकी सर्विस 5 साल से कम है जब भी आपको 15 जी अपलोड करना है, अगर उससे ज़्यादा है तो फिर अपलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद नीचे अपना एड्रेस टाइप कर देंगे। फ्रेंड एड्रेस में आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर हमें चेक या पासबुक अपलोड करना होता है और उसका साइज़ 100 के और 500 के के बीच में होना चाहिए और फाइल जेपीजी या जेपीईजी में होनी चाहिए। फ्रेंड, चेक आपका प्रिंटेड नाम वाला होना चाहिए और पासबुक में फ़ोटो बैंक से अटैच होनी चाहिए, जब भी आपकी पासबुक वैलिड होगी। उसके बाद यहाँ बॉक्स पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ गेट आधार ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। फिर हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ बॉक्स में ओटीपी टाइप करके यहाँ नीचे वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना पड़ेगा। उसके बाद हमारा फॉर्म ऑनलाइन सबमिट हो जाएगा। फ्रेंड, ये देखिए, फॉर्म हमारा ऑनलाइन सबमिट हो चुका है। उसके बाद आप क्लिक here पर क्लिक करके पीडीएफ फाइल को डाउनलोड भी कर सकते हैं। फिर आपको होम पर क्लिक करके दोबारा से बैक आना है और फिर यहाँ पर ऑनलाइन सर्विस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ अकाउंट नंबर टाइप करके वेरीफाई करना है। फिर यहाँ येस करना है। उसके बाद यहाँ नीचे प्रोसीड पर क्लिक करना है और कुछ सेकंड का वेट करना है। उसके बाद यहाँ एरो पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर फॉर्म टेन सी पेंशन को सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर सबसे पहले हमें अपना एड्रेस टाइप करना है। उसके बाद यहाँ चेक या पासबुक को अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ बॉक्स पर क्लिक करना है। फिर यहाँ गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ सेकंड का वेट करना है। फिर आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ बॉक्स में ओटीपी टाइप करके यहाँ नीचे वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करना है। फिर आपको कुछ सेकंड का वेट करना है। उसके बाद हमारा फॉर्म टेन सी भी सबमिट हो जाएगा। फिर आपको 10 से 15 दिन का वेट करना है। उसके बाद आपका क्लेम सेटलमेंट हो जाएगा। और फ्रेंड, जो इंटरेस्ट का पैसा होता है वो जब आपका फॉर्म 19 सेटलमेंट हो जाएगा तो उस पर अमाउंट ऑलरेडी लग कर आएगा। इंटरेस्ट की आप चिंता मत करना, वो पूरा आपको मिलेगा जो भी आपका होगा। तो फ्रेंड, ऐसे आप अप्लाई करें स्टेप बाय स्टेप। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या फिर मुझे mail भी कर सकते हैं। मेरी mail आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।